हाई एवरीवन वेल्कम टू मैं चानल मैं हूँ अर्चिना और आप सभी का स्वागत है हमारे चानल पे आज मैं एक रिव्यू करने वाली हूं आप लोग के साथ स्टाट करने से पहले आप लोगों को बता दू अगर हमारे चानल को आप लोगों सब्सक्राइब नहीं किया है मेरी क्वेश्च आया था तो मधी व्यू शेयर करने के लिए तो सोचा की चलो मैं वही जो है उसी का रिव्यू में आप लोग के शाद कर दे रही हूं तो आप लोग देख सकते हैं यह मैक का मशकारा और आइलाइनर और साथ में हमें फ्री में मिला था काजल पर वहां पर कोई और काजल हमें दिखाए गया था बट मिला है यह और हमने इसको कॉंबो पैक में लिया था इसकी मुझे बहुत ही जादा अच्छा लगा है इसके पहले का वीडियो में अगर आप लोगों ने देखा होगा तो यह इसी का यूज मैंने किया हुआ है क्योंकि मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा है अच्छा है तो आप लोग को लेना हो तो आप लीजिए गाउस से पहले वीडियो को फूल वाच कर लीजिए और आप लोग देखिएगा कि हलफुल है कि नहीं तो यह है आई-लाइनर तो यहां पर लगाने के लिए जो दिया गया अप्लिकेटर बहुत ही अच्छा है अगर आपको अच्छे से नहीं आता है आई-लाइनर लगाने अगर आपका हाथ नहीं बैठा हुआ फिर भी आप बहुत अच्छे से लगा पाएंगी जैसा कि आप देखेंगी वीडियो में और इसकी एक स्वेट से सब लोगों को दिखला देती हूं यह देखिए एकदम ब्लैक डार्क ब्लैक है और वाटर प्रूफ भी है और बहुत ही जल्दी लगाते हैं बस कुछी से किन बात से आप देखेंगे कि यह हमारे स्किन पर लग चुका है और ड्राइभी हो जाता है और वाटर प्रूफ है यह भी मैं आप लोगों को दिखलाऊंगी तो अभी मैंने लगा दिया है और देखिए इतना जल्दी यह सूख गया ना देखिए लगाने के बस तुरत बाद ही ऐसे सूख जाता है और यहां पे आप इसको कितना भी रब कर लें तो यह हटेगा नही एक दम वाटर प्रूफ है यह और यहां पे मैं पानी भी डाल कर आप लोगो दिखाऊंगी उससे पहले देखिए यह इसका मस्कारा जो बहुत ही अच्छा है आपकी आईलेसेस को कर्ली बनाता है और मैं को आईलेसेस भी यूज नहीं करती हूं तो आप लोग देख ही सकते हैं फड़ा बहुत कर्ली तो हुई है वैसे ज़्यादा लंबे नहीं और बहुत ही ज़्यादा जो है यह ऑफॉर्डेवल है बहुत ही ज़्यादा ओफोडेवल है और आप लोग देख सकते हैं जैसा कि मैंने बताया कि काफुर टाइम पहले मैंने लिया था इसकी भी डार्कनेस देख लीजी बहुत ही ज्यादा अच्छा है और बहुत इजी टू यूज है और अब हम इसका यह चेक करेंगे कि यह वाटर प्रूफ है कि नहीं है तो उसके लिए हम पानी डाल कर भी बतात कि आंखे आपके प्राइज के उसका याद का जाओ तो इतना ज्यादा हम्हें मिल यावास हम इसका यूज नहीं कि अभी तक आज पहली बार साइद में पहली बार इसका यूज करोंगे वैसे यह देख लिजिए प्रिवेश become थीज देख प्राइज में मिल गया ठीक आक है तीनों तो बहुत ही अच्छा तो फिरेंस अब मैं आप लोग को इसका डेमो तिकला रही हूं सबसे पहले लाइनर लगा लेंगे तो लगाने में बहुत ही जादा एजी है आप बहुत ही अच्छे से लगा पाएंगी और मुझे भी कोई इतना जादा एक्सपरियंस नहीं है लगाने का बहुत ही कम लगाती हूँ मैं ज्यादा नहीं लगाती हूँ और बहुत ही पतला लाइनर ड्रो कर रही है जैसा कि आप देख ही रही है तो ऐसे ही दोनों आखों में लगा लेंगे और यह वाटर प्रूफ है और लॉंग लास्टिक भी है साथ में आप लगाते है उसके बाद अब देखेंगे थोड़ा बहुत लाइट लाइटनेस भी आजाता है इसको लगाने के बाद आप लोग देख सकते हैं अब हम मस्कारा लगा लेंगे तो मस्कारा भी ठीक ठाकी है अच्छा है लांग लास्टिक है और लगाने के बाद बहुत ही जल्दी आपको टेंशन नहीं रहेगी कि कई पर ऐसा होता है कि हम मस्कारा लगा रहे होते तो इधर लग जाता है तो ऐसा बिल्कुल नहीं भी नहीं होगा और आईलेसे जोए वह कर ली हो जाएंगे आप लोग देखी सकते हैं मैंने कोई अलग से आईलेसे नकली जोड़ा आईलेस इसका वीडियो मैं आप लोगे शेयर करूंगी आज कल मैं थोड़ा ध्यान दे रहे हूं इसको बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए उसके बाद मैं यह काजल लगा ले रही हूं तो काजल ठीक ठाक है उतना अच्छा नहीं है फिर भी ठीक ठाक है काम चला हूँ है बट इ यह था मेरा आज का वीडियो कैसा लगा आप लोगों को बताएगा और वीडियो को लाइक कर देगा थेंक यू सो मॉच वर वाचिंग गाईज बाई